आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं malpua की रेसिपी। मालपुआ को बनाने का जो तरीका है वो काफ़ी टाइप्स का है। काफ़ी लोग मिल्क को ज़्यादा बॉईल करने के बाद इसका बैटर बनाते हैं, तो काफ़ी इसे नॉर्मल मिल्क से ही बनाते हैं। तो आज हम आपके लिए मालपुआ की काफ़ी इजी वे की रेसिपी लेके आए हैं। किस तरीके से आप मालपुआ को जल्दी बना के सर्व कर सकते हो, पूरी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगी।
इसकी
तो hey guys, welcome back to my channel. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो मालपुआ बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक बाउल, जिसमें हम ऐड करेंगे दो कप मैदा। हमने इस मैदा को पहले ही छान के रख दिया था। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छानना बहुत ही ज़रूरी होता है, इसलिए आप इस मैदा को ज़रूर छानिए। फिर दो कप मैदा में हम ऐड करेंगे मिल्क। तो हमने यहाँ पे रूम टेम्परेचर वाला ही मिल्क यूज़ किया है। नॉर्मली दूध को जिस तरीके से बॉईल करते हो, बॉईल करके उसे रूम टेम्परेचर पे कूल डाउन कर दीजिए और फिर ही आप अपने बैटर में इसे ऐड कीजिए। तो हमने यहाँ पे on total one cup milk add कर दिया है। एक साथ में हम सारा मिल्क ऐड नहीं करेंगे, इसीलिए हमने पहले थोड़ा ही मिल्क ऐड किया था और इसे विस्कर की हेल्प से हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इसे स्पून की हेल्प से भी मिक्स कर सकते हो। और अब हमने ऐड किया है दूसरा कप मिल्क का। इसे भी हम थोड़ा थोड़ा बैच में ही ऐड करेंगे। एक साथ में मिल्क ऐड करने की वजह से हमारे जो लम्स है वो ब्रेक नहीं होते हैं। तो ऑन टोटल दो कप मैदा में हमने ऐड किया है दो कप मिल्क और आप इसी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हो। बिल्कुल लम्प फ्री बैटर बना के हमें रेडी करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। तो आप देख सकते हो बिल्कुल थोड़ा सा हमने बेकिंग सोडा इसमें ऐड किया है। यहाँ पे हमें बेकिंग पाउडर नहीं बल्कि बेकिंग सोडा ही यूज़ करना है और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसकी जो कंसिस्टेंसी है हमें एकदम लिक्विडी कंसिस्टेंसी बना के रेडी करना है। अगर आपको ये बैटर थोड़ा थिक लग रहा हो तो इस वक्त आप इसमें मिल्क और ऐड कर सकते हो और इसे अब हम कवर करके रेस्ट करने के लिए रखेंगे ट्वेंटी मिनट्स के लिए। साइड में हम बनाते हैं मालपुआ की चाशनी। तो उसके लिए कढ़ाई में हमने ऐड किया है वन कप शुगर। जितना हमने शुगर ऐड किया है उसका हाफ हम पानी लेंगे। तो हमने वन कप शुगर ऐड किया है, इसी रीज़न से हम इसमें ऐड कर रहे हैं हाफ कप पानी। और इसे इन बिटवीन स्टर करते हुए कुक करेंगे जब तक हमारी जो शुगर है वो मेल्ट ना हो जाए। तो इसे हम लो फ्लेम पर ही मेल्ट करेंगे और हमारी शुगर सिरप बन के रेडी है। बस इसे चेक करने के लिए आप इस तरीके से चेक कीजिए। अगर आपको एक स्ट्रिंग आ रही है शुगर सिरप की तो आपका ये शुगर सिरप बन के रेडी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे फूड कलर। तो मैंने एक बाउल में फूड कलर और थोड़ा सा पानी मिक्स करके रखा था, वही हम इसमें ऐड करेंगे। साथ में हम ऐड कर रहे हैं थोड़ी सी इलायची पाउडर और थोड़े से केसर भी ऐड करेंगे। अगर आपको इलायची पाउडर ज़्यादा पसंद हो तो आप यहाँ पे ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं वन टीस्पून लेमन जूस, जिससे जब हमारी ये शुगर सिरप है ये कूल डाउन हो जाने के बाद भी हार्ड नहीं होगी। और इसे अब हम कुक करेंगे एक से दो मिनट के लिए। साइड में हमने घी को गर्म करने के लिए रख दिया है और जो हमारा बैटर है वो भी ट्वेंटी मिनट्स के लिए रेस्ट हो चुका है और इसकी आप कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए। और हमारा ये बैटर बिल्कुल इसी तरीके से लिक्विडी कंसिस्टेंसी का होना चाहिए।
साइड में जो हमने घी गर्म करने के लिए रखा था वो काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें हमारे मालपुआ का बैटर ऐड करेंगे। तो आप कोई भी एक स्पून सेट कर लीजिए और उसके अकॉर्डिंग ही आप अपना मालपुआ का बैटर ऐड कीजिए। तो हम एक टाइम पर एक स्पून जितना बैटर इसमें ऐड कर रहे हैं और अब हम रखेंगे गैस की फ्लेम को मीडियम पे और इसे एक साइड से हम फ्राई होने के लिए रख देंगे। ये एक साइड से हल्के से फ्राई हो जाए, फिर इसे टर्न करके सेकंड साइड से भी हम फ्राई कर देंगे। तो जैसे ही हमने मालपुआ को घी में ऐड किया था ऑन the spot आप इसे टर्न ना करें। दो मिनट के लिए हम इन्हें फ्राई करेंगे और फिर ही हम इन्हें टर्न करके सेकेंड साइड से भी फ्राई कर देंगे। तो ये एक साइड से काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, बस सेकंड साइड से भी हम इन्हें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो ये जो Malpua रेसीपी है, sweetrecipe, ये काफ़ी जल्दी बन के रेडी हो जाती है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और हमारे मालपुआ दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होके फ्राई हो चुके हैं। आप इनका कलर देख सकते हो, काफ़ी अच्छा कलर आया है। अब इन्हें हम ऑन द स्पॉट हमारे शुगर सिरप में ऐड कर देंगे, जो कि दूसरे साइड में बॉईल हो रहा है। तो इसे हम लो फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए हमारे मालपुआ को इसी के अंदर रख देंगे, ताकि हमारी जो मालपुआ है ना वो काफ़ी जूसी बन के रेडी हो। तो इसी तरीके से हम इसे टैप करते हुए एक से दो मिनट के लिए हमारे शुगर सिरप में ही बॉईल होने के लिए रखेंगे। और दो मिनट के बाद हमारे मालपुआ को शुगर सिरप से हम निकाल देंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसी तरीके से हम हमारे सारे मालपुआ को बना के रेडी कर देंगे। बस आपके पैन में जितनी प्लेस हो उतना आप ये मालपुआ का बैटर ऐड कर दीजिए और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें फ्राई करने के लिए रखेंगे। दोनों साइड से हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है और ये हमारी मालपुआ फ्राई होके रेडी हो जाए तब हम इन्हें ऐड करेंगे हमारे शुगर सिरप में। बस हमें इस बात का ध्यान रखना है कि इस वक्त हमारी जो शुगर सिरप है ना वो गर्म होनी चाहिए, या फिर आप इन्हें एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही बॉईल कर दीजिए। और हमारी मालपुआ गर्मा गर्म बन के रेडी है। इस पर हम स्प्रिंकल करेंगे आलमंड्स और साथ ही में हम ऐड करेंगे पिस्ता। आप यहाँ पर इलायची पाउडर भी स्प्रिंकल कर सकते हो अगर आपको इलायची पाउडर ज़्यादा पसंद हो तो। हमने शुगर सिरप में ही इलायची पाउडर ऐड कर दिया था और हमने यहाँ पर ऐड किया थोड़ा सा केसर भी। केसर को भी हम हल्का सा ना यहाँ पर स्प्रिंकल कर देंगे और हमारा ये गर्मा गर्म मालपुआ बन के रेडी है। ये काफ़ी सॉफ्ट और जूसी बन के रेडी हुए हैं। काफ़ी कम टाइम में हमने ये टेस्टी से मालपुआ बना के रेडी कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए एंड I am sure आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी एंड सेफ कुकिंग।